अपनी नई बहू कटरीना कैफ के घर आने पर काफ़ी ज़्यादा खुश तो है ही पूरा का पूरा कौशल परिवार। वीना कौशल की खुशी साफ देखी आपने हल्दी सेरेमनी में अपनी प्यारी बहू को अपने हाथों से हल्दी लगाती हुई कट, कटरीना कैफ को हल्दी लगाती हुई विकी कौशल की मॉम कितनी खुश नजर आई थी, सबने ये देखा था। लेकिन यहाँ हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में आज बताना चाहेंगे एक बार फिर से हमारे इस खास प्रोग्राम में कि सनी कौशल जो कि इमोशनल तरीके से बोलते नजर आए कि विकी और कटरीना उनके ब्रदर और उनकी सिस्टर इन लॉ की शादी में बहुत ही इमोशनल मोमेंट था। खुशी की आंखों हर किसी की आंखों में थे क्योंकि ऐसे स्पेशल मोमेंट का इंतज़ार हर किसी को होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर किसी की ज़िंदगी में ख्वाबों जैसा सपना पूरा हो सके। ड्रीम वेडिंग था डेस्टिनेशन वेडिंग विकी और कटरीना का। अब जो है ससुर जी जो है कटरीना कैफ के यानी कि शाम कौशल जी ने कुछ कमेंट किए हैं, इस पर हम बात करेंगे। इंस्टाग्राम पर विकी कौशल के पिता ने तस्वीर शेयर की अपने बेटे पर प्यार लुटाते हुए, उन्हें हल्दी लगाते हुए, और शाम कौशल जी ने ये कहा है कि मैं ईश्वर का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा इस खुशी के मौके के लिए, इस खुशी की घड़ी के लिए मैं ईश्वर का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा इतनी ज़्यादा खुशी जो ईश्वर ने मुझे दी है इसके लिए। जी हाँ, शाम कौशल जी ने इस तरह से खुशी जाहिर की है कटरीना और विकी की शादी में, अपनी बहू के स्वागत में, बेटे बहू की शादी से अपने बेटे विकी की पत्नी कटरीना की इस खुशी के मौके पर शाम कौशल सबसे ज़्यादा खुश नजर आए। उन्होंने कहा कि मैं ईश्वर का हमेशा शुक्रगुजार रहूंगा, मुझे इतनी खुशी उन्होंने दी। अपनी बहू को अपनी बेटी के तौर पर स्वीकार चुके हैं शाम कौशल जी। अपनी पत्नी वीना के साथ एयरपोर्ट पर जब वो स्पॉट किए गए थे, मीडिया से मुखातिब होकर उन्होंने कहा था कि सब रब दी मेहर है कि सब कुछ कुशल मंगल हुआ, शादी में बहुत ही ज़्यादा सही तरीके से हर रस्म हुए, कोई भी अड़चने नहीं आई। फिर वो घर लौटे हैं। अब विकी कौशल और कटरीना कैफ जो है अभी नए अपार्टमेंट में शिफ्ट होने वाले हैं, लेकिन ये जो है अपार्टमेंट कंस्ट्रक्शन की वजह से फिलहाल तैयार नहीं, जिसके कारण कटरीना और विकी जो है अपने नए घर शिफ्ट नहीं हुए हैं। नए घर वो शिफ्ट होंगे, पार्टी वो थ्रो करेंगे बॉलीवुड के लिए, ये बताया जा रहा है। लेकिन शाम कौशल जी, जिन्होंने अमिताभ बच्चन से लेकर सलमान, आमिर खान से लेकर अक्षय के साथ काम किया, वो अपने घर पर नई नवेली बहू के आने से सबसे ज्यादा इस वक्त खुश हैं, तभी तो अपनी खुशी जाहिर किए बिना वो नहीं रह पा रहे हैं। दोस्तों, बॉलीवुड बज़ इस शो में आज के लिए इतना ही। फिर लौटेंगे हम आपके बीच लेकर ऐसी ही दिलचस्प खबरें बॉलीवुड टाउन से जुड़ी हुई। तब तक के लिए आप देखते रहें NEXT9NEWS। नमस्कार।